पिंजरे में कैद इंसान जानवर नहीं पिंजरे में इंसान चीन का अंदेखा सच चीडिया घर में जानवर बाडों में रहते हैं या जनजीरों से जकड़े रहते हैं पर चीन के चीडिया घर में जानवर पूरी तरह से आजाद रहते हैं और यहाँ इंसानों को पिंजरों में कैद होकर उनके करीब जाना पड़ता है अगर आपको ये बात मजाख लग रही है तो आप गलत है ये तस्वीर चीन के चॉग किंग सिटी के लेहे लेडू चिडिया घर की है इस जू में लोगों को लोहे के पिंजरों और बसों में बंद कर जानवरों को करीब से देखने का मौका दिया जाता है इस दोरान ये खतरनाग जानवर लोगों के हातों में मौझूद फ्रेश मीट के टुकड़े को पाने के लिए उन पर अटैक करने की कोशिश भी करते हैं यहाँ टूरिस्ट एक होल के जरीय अपने हातों से इन जानवरों को फ्रेश मीट खिला सकते हैं मीट खाने के लिए ये खतरनाक जीव गाड़ियों के तरफ दोड़े चले आते हैं बता दे कि जू में मीट के टुकड़ों को गाड़ियों के बाहर बाहर बांद दिया जाता था लोगों को उंगलियां बाहर निकालने पर भी मना ही थी हलाकि अब ऐसान नहीं है जू के अंदर सफेज शेर, बंगाल टाइगर्स, एफरिकी शेर और भालू के अलावा कई अन्य जानवर मौजूद हैं इनके पास जाना बेहद ही खतरनाक होता है लेकिन इस व्यवस्ता के जरिये टूरिस्ट में रोमांच पैदा होता है और वे जू घूमने का पूरा आनंद उठा सके इस लिहाज से एक अदम उठाए गए थे इस दोरान परिटकों को सावधानी बरतने की हिदायत दी जाती है ताकि कोई अन्होनी ना हो सके बहराली तस्वीरे दुरिया भर में चर्चा पा रही है और चिडिया घर में लोगों की आवग भी बढ़ गई है NMF News की रिपोर्ट